बिग बॉस के घर में घम असान है, हर कोई फुटेज पर टोड़ने में कोई कमी नहीं छोड़ रहा, जीत की तरफ सब बढ़ना चाहते हैं, लेकिन इसी कड़ी में सवाल ये भी रहता है कि आखिर घर का मास्टर माइंड कौन है, इस बारे में अपनी राय दी है बिग बॉस स सीजन बारे में जोड़िया मजबूत और एंटर्टेनिंग नज़र आ रही है, ये में से एक जोड़ी है दीपक ठाकूर और उर्वशी की, दीपक अलग एकलोते तोर पे देखा जाए तो ऐसे कंटेस्टेंट है जो गेम को सूझ बूझ के साथ खिलते हैं, और यही मानना ह है शिलपा शिंदेगा, हाली में एक इंटर्विव में शिलपा से जब पूछा गया कि वो इस सीजन में किसे मास्टर मैंन मानती है, एक्टरस ने तुरंद जवाब दिया और कह दिया कि दीपक ठाकूर, वो दीपक से काफी इंप्रेस नज़र आई है, उन्हें लगता है कि दीपक शो में लंबी रेस का घोड़ा है, बहुत लंबा जाएगा यह लड़का, शिलपा कुछ दिनों पहले घर में एक टास्क की मॉडिरेटर बनके भी नज़राई थी, उस वक्त वो खान सस्टर से भी काफी इंप्रेस थी, जहां तक बात है दीपक की, तो सीजन 12 में ए प्रेरिंग भी कम नहीं है, अब दीपक की यही क्वालिटी उन्हें टॉप फाइफ का एक एहम दावितार बनाती है, खाली में दीपक ने नॉमिनीशन टास्क के दौरान बिना सोचे समझे बहुत ही डियर के साथ अपने बाल तक मुड़वा दिये, लोग काफी इंप्रेस हो रहे हैं, पर फिलाल शिल्पा शिंदे ने भी अपनी राय देदी और शिल्पा की सुराय के बाद कही न कहीं शिल्पा के फैंस का ध्यान टीपक की तरफ ज़रूर जाने वाला है, अब दीखते हैं टीपक कहा तक जाते हैं, उम्मित तो बहुत लंबी है, फिलाल इस प्रोडियो में एतना ही